इस मोसम में आम कच्चा लगेगा, पेपर ओनलाइन ही लेने हमें अच्छा लगेगा मसला था तो नहीं मगर स्टूडन ने मसला बना दिया मेरे एजुकेशन सिस्टम को तुम लोगों ने खच्चर बना दिया मुर्गे तो अंडा देते ही नहीं, क्या होता अगर आप पेपर लेते ही नहीं आसान हो जाती है मन्जिल जब साथ हो एक वफादाश साथी हर बार एक्जैम ना देने की बात करते हो तुम लोगों को शरम नहीं आती फिर दोस भी हो, आशिक भी हो, अवान भी हो, आज पता चला तुम तो पहलवान भी हो लेता है जो पंगा मुझ जैसी खुबसूरत और स्मार्ट से खाता है फिर चांटा मेरे ढाई किलो के हाथ से मारता अगर जवाबी चांटा मैं भी पूरे होश में करना ता फिर तुमने ओयत मार्च का दावा पूरे जोश में हाँ नहीं करती बरदाश जब मेरे मुलक के साथ करे कोई गुद्दारी तुम सबको तो बेटा सीधा कर दूँगी बस मिल जाए मुझे सरदारी कास चल जाएं इस गर्मी में ठंडी हवाएं करदे एक्जैम ऊनलाइन हम देंगे बड़ी दुआएं दुआये तो मुझे मेरी मा भी देती है एक्जैम कैंसिल कैसे करूँ पैसे तो मुझे गौवर्मेंटी देती है ना करो तुम पैसो की फिकर इस बार क्यूँके बच्च कुछ तो तुमने खाया हम लोगों के तर्स हम सब को चाहिए के हम हाइयर एजुकेशन लें वो मैं हाइयर एजुकेशन ले रहा हूँ की खायुकेशन की रहा भुकाया हूँ यार सुन इंटर का रिजल्ट आ गया क्या हाँ आ गया क्या है मुझे बता कब आया अड़े जिसको आना था आ गया क्या कैसे यार तो मुझे बताना रिजल्ट कब आया भाई तू थोड़ा तमीज से बात कर ले क्यों क्योंके मैं अब तेरा सीनियर हूं सुन मेरी एक फोटो निकाल अब इस फिल्टर में भी कैसी घदो जैसी शकल आ रही है हाँ तो बैक कैमरा खोलना हूँ योड़ इस चल मेरे से नहीं करा जाता यह कोश्चन मेरे से नहीं मैट्स पड़ी जाती क्यों नहीं करा जाता मैट्स कौन सा ऐसा मुश्किल कोश्चन कर रहे हैं तुम मैट्स छोड़ने को तैयार हो गया है अबू वो 5 प्लस 5 कितने होते हैं 5 प्लस 5 कितने होते हैं वाह क्या पढ़ेगा बेटा तू हमारे खांदान में कभी इतना कमजोर मैद केसी का नहीं हुआ तेरे बाप दादा सब मैद्स पे टॉप करते आ रहा तुझे 5 प्लस 5 नहीं आ रहा डूब मरने का मकामे में क्या शकल दिखाऊंगा लोगों को 5 प्लस 5 नहीं आता तुझे हद है यार तुझे 5 प्लस 5 नहीं आता तू क्या पढ़ेगा जा जाकर कैलकुलेटर लेकर आ मैं पताता हूँ जा भाईजयन अनार कैसे लगाए 300 रुपे किलो 300 रुपे किलो जार 50 रुपे किलो लगाओ मुझे अनार का जूस पी नहीं भाईजयन 50 रुपे में आप फिर लाल चश्मा पहन के पानी पीलो भाईजयन भाईजयन अडिया अलेकूम बेटा असलाम अलेकूम बेटा अगर इसको कोविड हुआ तो अब मैं क्या करूँ अब इसको ये हाथ मिलाने से मना भी तो नहीं कर सकता मैं क्या करूँ अड़े बेटा क्या हुआ कोविड तो अब चला गया अब तू बस उसको इत्ता बोल कि तुम बहुत खुबसूरत हो तुमारे जैसा हसीर मैंने अपनी जिंदगी में कभी भी नहीं देखा हाँ ये सहीर हाँ मैं बहुत खुबसूरत हूं अपने जैसा हसीर मैंने अपनी जिंदगी में कभी भी नहीं देखा हाँ भाई भाई वो अब चार बज के साथ मिनट में आती है अब मुझे पता दा इन्होंने टाइम चेंज करना है इसलिए मैं जल्दी आ गया बहुत दोगी एरा पेंट ओए ओए गाली ना दे ओए शितान खुश होता है ये बॉआई शितान की भी पेंट हमारा जाज लूप रहे है जी सर यहां से जमीन कितरी दूर है तक्रीबत दो किलो मिटर दूर किस तरफ जाना है नीचे की तरफ नीचे की तरफ दो किलो मिटर दूर जमीन होगी शायद तो चाचा अपने आज तक शादी क्यों नहीं की बेटा वो बचपन में एक हाद्सा हो गया था अल्ला खैर करे क्या हुआ था वो मैंने पैंसिल बोल दिया था दोक्टर साम मेरी गर्दन को बन आ गया है पूरी गर्दन घूम के पीछे आ गया है अरे नहीं बेटा आपने शर्ट उल्टी पैन लिया वो अच्छा अच्छा ओडर ओडर तुम्हारा जूम साबित हो गया और कल सुबा तुम्हें फासी देदी जाएगी कोई आख्रिक होई जज साम मैं मरने से पहले बस ताजे आम खाना चाता हूँ ठीक है तुम्हा आम खिलाए जाएंगे मरने से पहले केस क्लोज मगर जज साम आम तो गरिमोर में आएंगे अभी तो छे महीने आमाने में पता नहीं मेरी कमर में इतना दर्थ क्यों होता है बेटा अगर तुम्हें नहीं समझ आया तो मुझसे दुबारा पूछ लेते सर्व मैंने आपस इसलिए नहीं पूछा के कहीं आप डांट ना दे मुझे अरे मैं नहीं डांट होंगा यार तुम मुझसे दोस्तों की तरह राकरो मुझे अपना दोस्ती समझो पाइटा ने पिटे है फेक्टरी में एक नागवार तेजाबी बद्वू ने हमारा इस्तक्बाल किया हा जी इक रार भाई क्या ऐल है ठीक है आजये में सथरो टी खाएं यार सिंद्री का अंसर तरी पॉर ता नहीं यार उसका का अंसर 3.13 था नहीं यार उसको 4 से डिवाइड किया था तो 3.14 आएगा ना अच्छा बता तेरा क्या अंसर आया तू बता तेरा क्या आया अंसर 3.14 आएगा तू पता नहीं कैसे कैसे आंसर आ रहे हैं तू पड़ता वड़ता नहीं है incense में परी और में आसमान के उचाईयों में बहुत उचे है पूरा कोहाई कोहाई चेहरो तरफ गोहाई कोहाई यार, मेरेसगे बूरा होता है मुझे लोगों के मुझे आ इंदर घुसना होता है नई यार, मेरेसाथ बहुत बूरा होता है जो 되UNGके है थोड़ी तो ये दर्वाजा खोल जेता हूं